नमस्कार, jbt adhyatma में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता और हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं देश के जाने माने ज्योतिषाचार्य पंडित अमित पांडे जी। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में।
जी, धन्यवाद आपका।
पंडित जी, गणेश उत्सव चल रहा है और ऐसे में जो तमाम बप्पा के भक्त हैं वो भगवान की पूजा अर्चना में जुटे हुए हैं, लेकिन जो लोग राजनीति से जुड़े हुए हैं या जो लोग समाज में मान सम्मान बढ़ाना चाहते हैं, पद प्रतिष्ठा बढ़ाना चाहते हैं, तो वो लोग कौन सा ऐसा खास उपाय अपनाएं ताकि उनको प्रसिद्धि मिली और मान सम्मान भी बढ़े?
देखिए, राजनीति में जो भी व्यक्ति लगे हैं या समाज सेवा में जो भी लगे हैं, व्यक्ति के अंदर एक यह भी लालच होता है कि उसका समाज में यश बढ़े, उसकी कीर्ति बढ़े, उसकी प्रतिष्ठा बढ़े, दस लोग देख करके उसके लिए उसके आदर में खड़े हो जाएं। यह जो भी समाज में, जो भी सामाजिक जीवन में है, उसकी यह मनोकामना होती है। यहाँ तक कि जो लोग राजनीति में होते हैं उनकी यह मनोकामना होती है वह किसी भी तरह से किसी भी सदन के एक बार सदस्य जीवन में जरूर बने, क्योंकि राजनीति की महत्वाकांक्षा ही ऐसी होती है कि जब तक उसको पद या प्रतिष्ठा न मिल जाए तब तक उसको एक पहचान नहीं बन पाती है। सामाजिक यश की कामना हर राजनीति और सामाजिक कार्य से जुड़े हुए व्यक्ति की होती है। ऐसे में अगर आप गणपति के भक्त हैं, गणपति की पूजा कर रहे हैं, भगवान श्री गणेश को आप प्रसन्न करने का हर संभव प्रयास कर रहे हैं, तो एक इसमें मेरी चीज ऐड कर लीजिए तो आपको राजनीति में सद्य सफलता मिलेगी। मतलब बहुत जल्द भगवान गणेश की कृपा से राजनीति में प्रतिष्ठा मिलेगी, सामाजिक क्षेत्र में यश होगा, आपकी कीर्ति बढ़ेगी, चारों तरफ आपकी जय जयकार होगी। क्या करना है आपको? जैसा कि उपनिषद कहता है, यो लाजर यजति स यशोवान भवति स मेधवान भवति। मतलब जो धान के लावे से भगवान श्री गणेश का सहस्रार्चन करता है, अर्चन करता है, पूजन करता है, वह यशोवान होता है, मतलब उसकी यश बढ़ती है। स मेधवान भवति, उसकी मेधा मतलब बुद्धि, वाक शक्ति, वह जब बोलता है तो लोग उसको सुनते हैं, उसके वाणी में दम होता है, उसकी मेधा शक्ति बढ़ जाती है, वह अपने विचारों से लोगों को प्रभावित करने में सामर्थ्यवान हो जाता है। क्योंकि बुद्धि के देवता कौन है? श्री गणेश है। गणेश जी को क्या कहा जाता है? सिद्ध बुद्धि सहिताय श्रीमन महागणाधिपतये नमः। तो जो सिद्धि बुद्धि के देवता हैं, अगर आप उनको प्रसन्न करेंगे तो निश्चित रूप से आप जहाँ यश की प्राप्ति करेंगे वहीं आपकी मेधा शक्ति बढ़ेगी, वहीं आपकी बुद्धि शक्ति बढ़ेगी और निश्चित रूप से आप समाज में अच्छी प्रतिष्ठा, राजनीति में अच्छा पद निश्चित रूप से प्राप्त करेंगे और आने वाला समय आपका राजनीतिक और सामाजिक दृष्टिकोण से बहुत सुंदर होगा, बहुत लाभकारी सिद्ध होगा। यह उपाय इस गणेश उत्सव में गणेश जी को प्रसन्न करने का, लावे से भगवान का अर्चन करने का कार्य जरूर करें, यह आपके लिए कल्याणकारी होगा।
जी बिल्कुल, तो ये उपाय अपनाइए, निश्चित तौर पर बप्पा का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। पंडित जी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे स्टूडियो में आने के लिए, उपाय बताने के लिए। और इसी के साथ हमारी खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए jbt adhyatma. नमस्कार।